आज के दिन मैं वीडियो को दो पार्ट में कवर करूंगा। एक ऐसा पार्ट जिसमें हम ये डिस्कशन करेंगे कि तीस सितंबर तक आपको यहाँ पे अपना नॉमिनेशन का जो प्रोसेस है उसको फुलफिल कर देना चाहिए, नहीं तो क्या आपके साथ हो सकता है इसके बारे में डिस्कस करेंगे और कैसे आप इस नॉमिनेशन को प्रोसेस कर सकते हो इसके बारे में भी बताएंगे। दूसरे पार्ट में हम जानेंगे कि पिछले एक साल में, जी हाँ, अगस्त दो हज़ार बाईस से लेके अगस्त दो हज़ार तेईस तक किस कैटेगरी के Mutual Fund पे इन्वेस्टर का सबसे ज़्यादा यहाँ पे पैसा लगा है। परसेंटेज वाइज मैं आपके सामने डाटा रखूंगा और जानेंगे कि कहां पे इन्वेस्टर सबसे ज़्यादा यहां पे अपना इन्वेस्टमेंट को इंक्रीज कर रहे हैं। चलिए वीडियो का विश्लेषण स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके पहले mutual fund related complete solution चाहिए तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। जी हाँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके पूरा डिटेल चेक करें और डिटेल के बेसिस पे WhatsApp नंबर के थ्रू आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। शुरुआत करते हैं। देखो, सेबी का एक सर्कुलर आया था दो हज़ार बाईस में कि हर एक इन्वेस्टर को, चाहे वो Mutual Fund में इन्वेस्ट कर रहे हो या फिर डीमेट अकाउंट उनका हो या स्टॉक्स में पैसा लगा रहे हो आप, आपका नॉमिनेशन का प्रक्रिया कंप्लीट होना चाहिए। आप या तो वहां पे नॉमिनी ऐड करें या फिर आप उसको स्किप कर सकते हैं। आप कोई नॉमिनी नहीं ऐड करना चाहते हैं वो भी वहां पे आपको ऑप्शन अवेलेबल मिलेगा। देखो, तीस सितंबर के पहले अगर आप इस नॉमिनेशन के प्रक्रिया को कंप्लीट नहीं किए तो आपका Mutual Fund freeze हो सकता है। जी हाँ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो, दो हज़ार बाईस से सेबी यहाँ पे डेट को बढ़ा रही है, एक्सटेंड कर रही है। अगर इन्वेस्टर अभी भी अपने नॉमिनेशन के प्रक्रिया को कंप्लीट नहीं करेंगे तो उनको बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है, चाहे वो डीमेट अकाउंट होल्डर हो या फिर Mutual Fund में आप पैसा लगा रहे हो। देखो, कैसे आप अपने नॉमिनेशन के प्रक्रिया को कंप्लीट कर सकते हो। It means कि आप अपने Mutual Fund में नॉमिनी का नाम ऐड करो, अदरवाइज आप वहां पे नो नॉमिनेशन का भी एक ऑप्शन होगा, उसको सेलेक्ट कर सकते हो। आप कोई नॉमिनी नहीं ऐड करना चाहते हो तो वो ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हो। आप कैसे कंप्लीट करोगे? देखो, अगर आप ग्रो ऐप से, पेटीएम मनी से, ईटी मनी से यहाँ पे Mutual Fund में पैसा लगा रहे हो तो वहाँ पे आपको ऐड नॉमिनी का ऑप्शन दिखेगा। अगर ऐड नॉमिनी का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है तो आप ऐसे Mutual Fund के ऐप से कांटेक्ट करो, चैट के थ्रू वहाँ पे आप कांटेक्ट करो या ईमेल के थ्रू कांटेक्ट करो। दूसरा मैं ऑप्शन आपको दूंगा कि आप एम एफ सेंट्रल के, जी हाँ, ऐप के थ्रू भी यहाँ पे आप अपना नॉमिनी का नाम ऐड कर सकते हो, या फिर नो नॉमिनेशन, it means कि कोई भी नॉमिनी का नाम ऐड नहीं करना चाहते हो तो वो भी ऑप्शन आपको वहाँ पे अवेलेबल मिलेगा। अगर एम एफ सेंट्रल के वेबसाइट से भी करोगे तो वो भी पॉसिबल है वहाँ पे, या फिर आप एन एस डी एल के वेबसाइट पे जाके वहाँ से भी नॉमिनेशन प्रक्रिया को कंप्लीट कर सकते हो।
या फिर आप कैम्स के प्लेटफॉर्म पे जाके वहाँ भी ऑनलाइन जाके आप अपने नॉमिनेशन के प्रक्रिया को कंप्लीट कर सकते हो। ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं जहाँ पे आप अपना जो भी नॉमिनी का नाम है उसका ऐड कर सकते हो अगर आप Mutual Fund में इन्वेस्टेड हो। और ये भी चाहते हो कि मैं कोई भी नॉमिनी नहीं ऐड करना चाहता हूँ तो वो भी ऑप्शन आपको वहाँ पे अवेलेबल मिलेगा। तीस सितंबर के पहले इस प्रक्रिया को कंप्लीट कर लें। चलिए अब वीडियो के सेकंड पार्ट में आते हैं। जैसे कि मैंने शुरुआत में आपके सामने कहा था कि हम दूसरे पार्ट में जानेंगे कि पिछले एक साल में यहाँ पे सबसे ज्यादा किस कैटेगरी में इन्वेस्टर का पैसा लगा हुआ है। अगस्त दो हज़ार बाईस से लेके अगस्त दो हज़ार तेईस तक का ये डाटा है। It means कि पिछले एक साल में कहाँ पे सबसे ज्यादा पैसा लग रहा है। देखो, अगर सबसे पहले हम ये जानें कि सबसे कम इन्वेस्टमेंट, जी हाँ, सबसे कम पैसा इन्वेस्टर के साइड से चार ऐसे कैटेगरी, तो सबसे कम फोकस्ड फंड में यहाँ पे लगा है। ऑलमोस्ट आप कह सकते हो कि इस कैटेगरी के ए यू एम में एक साल में सिर्फ सात परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला है। अगर दो हज़ार बाईस की बात करूं अगस्त में, तो जो ए यू एम था वो एक लाख चार हजार करोड़ के करीब में था। आज के डेट में एक लाख ग्यारह हजार के करोड़ के करीब में है। It means कि सिर्फ सात परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला। दूसरे नंबर पे बात करें तो लार्ज के फंड है, यहाँ पे नाइन परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला ए यू एम में। It means कि एक साल में ये दूसरा कैटेगरी है जिस पे इन्वेस्टर का सबसे कम विश्वास देखने को मिला है। अगर तीसरे कैटेगरी की बात करें तो ई एल एस एस है, यहाँ पे जो ग्रोथ है, जी हाँ, ए यू एम में जो चेंजेस देखने को मिला है वो पंद्रह परसेंट का चेंजेस देखने को मिला है। अगस्त दो हज़ार बाईस से लेके अगस्त दो हज़ार तेईस तक का ये डाटा है। वैसे ही अगर मैं फ्लेक्सी के फंड की बात करूं तो फ्लेक्सी के फंड में यहाँ पे सत्रह परसेंट का ग्रोथ रेट देखने को मिला है पिछले एक साल में। अब चार कैटेगरी में आपके सामने रखूंगा जहां पे सबसे ज्यादा इन्वेस्टर का विश्वास और इन्वेस्टमेंट सबसे ज्यादा देखने को मिला है। सबसे नंबर वन की बात करूं तो स्मॉल कैप फंड में यहां पे इकसठ परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला है। अगर मैं ए यू एम को देखूं, यहां पे अगस्त दो हज़ार बाईस में एक लाख बीस हजार करोड़ का ए यू एम, आज के डेट में एक लाख नाइन्टी फोर थाउजेंड करोड़ के करीब में ए यू एम है। ऑलमोस्ट यहां पे इकसठ परसेंट का ग्रोथ देखने को मिल रहा है। दूसरे नंबर पे बात करें तो मल्टी के फंड है। मल्टी के फंड में देख सकते हो ऑलमोस्ट पैंतालीस परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला है पिछले एक साल में। अगर आप देखोगे तो अगस्त दो हज़ार बाईस में यहाँ पे बासठ हज़ार करोड़ का ए यू एम, आज के डेट में अगर देखोगे आप तो नब्बे हज़ार करोड़ का ए यू एम देखने को मिल रहा है। वैसे ही अगर मैं तीसरे नंबर पे बात करूं तो जो सेक्टर और थीमेटिक्स कैटेगरी है वहां पे ऑलमोस्ट पैंतीस परसेंट का ग्रोथ रेट देखने को मिला है। जो अगस्त दो हज़ार बाईस में जो डाटा था वन लाख फिफ्टी सेवन थाउजेंड के करीब में था, जबकि यहां पे दो हज़ार तेईस में दो लाख बारह हजार करोड़ का एक फिगर देखने को मिला है। ऐसे ही अगर मैं फोर्थ नंबर पे बात करूं तो मिड कैप कैटेगरी है। मिड कैप कैटेगरी में चौंतीस परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला है।
और वैल्यू फंड कॉन्ट्रा फंड में बत्तीस परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला है। Large and mid cap fund में यहाँ पे तीस परसेंट के करीब में ग्रोथ देखने को मिला है। It means कि सबसे ज़्यादा विश्वास अगर इन्वेस्टर का देखे पिछले एक साल में तो small cap fund, multi cap fund, sector and thematics fund and mid cap funds, ये चार ऐसे कैटेगरी हैं जिसमें सबसे ज़्यादा इन्वेस्टर का विश्वास देखने को मिला है। और हो भी क्यों ना, अगर आप देखोगे तो पिछले एक साल में स्मॉल कैप ने सबसे ज़्यादा पैसा बना के दिया है और जहां ज़्यादा पैसा बनता है इन्वेस्टर वहीं पे सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करते हैं। ऑलमोस्ट आप देख सकते हो इकसठ परसेंट का ग्रोथ है ए यू एम में। It means कि अगर जो एक साल में टोटल ए यू एम में जो ग्रोथ है उसका इकसठ परसेंट सिर्फ स्मॉल कैप Mutual fund में ही पैसा लगा हुआ है इन्वेस्टर का। और वहीं पे अगर आप डेप्ट की बात करोगे, डेप्ट कैटेगरी में कहाँ पैसा लग रहा है, तो जब जब मार्केट में तेज़ी देखने को मिला, जैसे कि दो महीने तीन महीने के अंतराल में मार्केट में अगर तेज़ी का रुझान रहा है तो उस समय डेप्ट फंड से निकासी देखने को मिला है और वही पैसा यहाँ पे इक्विटी में specially small cap mutual fund में इन्वेस्ट होता हुआ देखने को मिला है। आपका क्या राय है इस वीडियो को लेके कमेंट बॉक्स में जरूर आए। आने वाले समय में बहुत सारी वीडियो लेके आऊंगा। एक हम्बल रिक्वेस्ट, अब तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब लाइक शेयर तभी स्टार्ट करें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।